Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Hello दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी लोग? सबसे पहले तो आप सभी लोगों का आपके अपने channel StudyIQ IAS Hindi पर बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, आज हम लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पर चर्चा करने जा रहे हैं और मुद्दा है, क्या मध्यकाल वास्तव में विज्ञान विरोधी काल है? जैसा कि इतिहास में हम लोग पढ़ते हैं कि इतिहास में प्राचीन काल जो होता है इतिहास का, उसमें किस हर व्यवस्था की शुरुआत जीरो से होती है और हर क्षेत्र में वो प्रगति करता हुआ चलता है, चाहे वो समाज हो, चाहे वो राजनीति हो, चाहे वो धर्म हो, चाहे वो विज्ञान हो, चाहे वो कला संस्कृति हो, कोई भी हो। यानी कि हमारे ऐतिहासिक पहलू के जितने भी पक्ष हैं उन सभी की शुरुआत जीरो से हुई। और ये शुरुआत सोचिएगा हम लोग प्राचीन काल में आगे तक देखते हैं और उसके बाद कहा जाता है कि मध्यकाल जो कि एक सामंती युग है, उसमें जाकर के केवल कला संस्कृति को छोड़ दिया जाए तो सभी क्षेत्र जो हैं वो पतनशील होते हैं, चाहे वो विज्ञान हो, समाज हो या धर्म हो या कह लीजिए आपकी अर्थव्यवस्था ही क्यों ना हो, लगभग सभी क्षेत्रों में पतन की स्थिति दिखाई देती है। यह मध्यकाल की भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में यह विशेषता है, ठीक है ना। और वहीं से माना जाता है कि मध्यकाल के बाद फिर से हम जाकर के आधुनिक काल में जब आते हैं तो उसी आधुनिक काल में हम फिर से विज्ञान की शुरुआत देखते हैं, समाज की शुरुआत देखते हैं, यानी फिर से आगे बढ़ना शुरू कर देते हैं, ठीक है ना। तो जनरली यही माना जाता है कि मध्यकाल में जाकर के आपके विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का जो विकास है वो नहीं होता, या ना के बराबर होता, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आज इसी मुद्दे की हम लोग पड़ताल करते हैं कि क्या वास्तव में मध्यकाल आपका विज्ञान और प्रौद्योगिकी का विरोध का काल है या कुछ इसमें अलग है, या ये हो सकता है कि वैश्विक संदर्भ में कुछ चीजें अलग हों और भारत के संदर्भ में कुछ चीजें अलग हों। क्यों दोस्तों, ऐसा भी तो हो सकता है। यस, तो आज इसी मुद्दे की हम लोग पड़ताल करेंगे, इसी मुद्दे पर हम विशेष तौर पर चर्चा करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे हर पहलू के बारे में। तो दोस्तों चलिए सभी लोग जल्दी जल्दी जुड़ जाइए। मैं Manoj_Kumar आप सभी लोगों का पुनः स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप लोगों की पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी और आप लोग जिस सपने को लेकर आगे चल रहे हैं उस सपने में day by day day by day कुछ ना कुछ इंक्रीज हो रहा होगा, आप अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ रहे होंगे।
आज उसी लक्ष्य में हम बढ़ते हुए एक आज के एक मुद्दे को इसमें जोड़ने की कोशिश करेंगे, जो कि आपके आईएएस, पीसीएस, पीसीएस का कोई भी स्टेट हो, प्रारंभिक एवं मुख्य परीक्षा के दृष्टिकोण से यह सबसे महत्वपूर्ण पहलू है। और तो और ध्यान रखिएगा, जिनका इतिहास, जो जिनका वैकल्पिक विषय इतिहास है, उनके लिए भी एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है जिसको आप लोग समझ सकते हैं, जान सकते हैं। और विज्ञान के संदर्भ में ध्यान रखिएगा, इतिहास के संदर्भ में जितनी भी चीजें हैं, जरूरी नहीं है कि एग्जाम में हो, बहुत सारी चीजों की जानकारी हमें अपने व्यक्तिगत स्तर पर भी जाननी चाहिए कि अब आखिर हमारा इतिहास था क्या। इतिहास हमेशा राजा महाराजाओं की तिथियां नहीं है, इतिहास आपका वो सारे मुद्दे भी हैं जो हमने अभी तक हुए नहीं है, जाने नहीं है। तो उसी संदर्भ में ही सही आज का टॉपिक आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो चलिए इसको हम शुरू करते हैं। और ये आप सीन देख रहे होंगे मध्यकाल में सारी चीजों के बारे में, तो आपको ये क्या लग रहा है? एक प्रकार की रहट यानी कि जल निकास प्रणाली, आपको क्या लगता है कि ये प्राचीन काल में थी? जी नहीं दोस्तों, ये प्राचीन काल से लेकर के जब मध्यकाल की शुरुआत होती है उस समय इस तकनीक का विकास होता है। और देखिए ये उस समय के हिसाब से आज की रॉकेट साइंस से किसी भी स्तर पर कम नहीं है। तो उस समय की सोचिए लोगों ने किस तरीके से इसे विकास किया होगा। आज इसी तरह की अन्य चीजों को भी देखेंगे, क्या वास्तव में ये भारत के संदर्भ में है या विश्व के संदर्भ में है, क्या ये सच में मध्यकाल की है या प्राचीन काल से परंपरा चली आ रही थी, उसी को देखते हैं। चलिए आज का टॉपिक, क्या मध्यकाल विज्ञान विरोधी है? और बात आती है कि अगर मध्यकाल विज्ञान विरोधी है तो इसे क्यों कहा जाता है कि यह मध्यकाल विज्ञान विरोधी है, क्यों कहते हैं? एक चीज। दूसरा, क्या यह सही बात है कि यह विज्ञान विरोधी है, और है तो भारत के संदर्भ में इसकी क्या स्थिति है, उसको देखेंगे। यानी कि हम इसमें दो चीजों की पड़ताल करेंगे, एक कि जो हम कहते हैं विज्ञान विरोधी है उसे क्यों कहते हैं, और दूसरा क्या भारत के संदर्भ में यह बात बिल्कुल सही है या नहीं है। इन सारी चीजों को हम लोग देख, देखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले बात आती है कि अधिकांश लोग, ध्यान रखिएगा, अधिकांश लोग मध्यकाल को, मध्यकाल की जो पहचान है वो ध्यान रखिएगा, वो पहचान कहलाती है विकास विरोधी पहचान कहलाती है। विकास विरोधी क्यों कहलाती है, उसके पीछे दोस्तों कारण है, क्योंकि मध्यकाल एक सामंती व्यवस्था का काल माना जाता है।
सामंती व्यवस्था का क्या माना जाता है? एक काल मानते हैं कि यह सामंती युग है, यानी कि प्राचीन राजा महाराजाओं के समय की व्यवस्था नहीं है, बल्कि राजा महाराजाओं के जो अधिकारी होते थे, उनके जो कारिंदे होते थे, बड़े-बड़े जमींदार होते थे, वही आगे जाकर के क्या बन गए? सामंत बन गए। और यही सामंत मध्यकाल में अपने आप को राजा या महाराजा कहलाने लगे, जो कि वास्तविक थे नहीं, इन ये कहलाने लगे। ध्यान रखिएगा। और जब कहलाने लगे तो बात आती है कि जब ये शासक नहीं थे तो जनता ने इसे स्वीकार कैसे कर लिया? तो ध्यान रखिएगा, ये सामंत थे एक प्रकार से भूस्वामी। क्या थे? ये भूस्वामी थे, जमीन के मालिक माने जाते थे, जिन जो कि जमीन राजा ने, जो मुख्य राजा हुआ करता था, उस राजा ने इन्हें वेतन के बदले में या किसी दान के बदले में या किसी कार्य विशेष के संदर्भ में इनको दे रखी थी। ध्यान रखना। तो वो उस जमीन के ये क्या बन गए थे? मालिक थे। और जब राजा कमजोर हुआ तो ये शक्तिशाली हो गए। ये एक स्थिति बन जाती है, यानी कि ये केंद्रीय राजा और ये इन राजाओं के इन क्षेत्र हैं जहां पर ये शासन करते हैं, या इनको जमीन दान में मिली हुई है, या कह लीजिए कि ये यहाँ के गवर्नर हैं, एक प्रकार से मान सकते। तो इस तरीके से ये सारी चीजें हैं जो हम देख रहे हैं। और ये केंद्रीय राजा है जिसकी पूरी की पूरी सत्ता है। बाद में ये राजा कमजोर पड़ जाता है और ये शक्तिशाली हो जाते हैं। लेकिन बात आती है कि इनको आम जनता राजा के तौर पर स्वीकार नहीं करती। ध्यान रखना। क्यों? क्योंकि जनता की नजर में शासक तो ये है, ये तो सामंत हैं। हाँ, माई बाप जरूर हैं, इनके अधीन रहते जरूर हैं, इनकी जमीन पर काम करते हैं ये भी सच है, लेकिन राजा नहीं है। इसलिए बड़े परेशान हैं कि आखिर इनको कैसे मनाएं कि यह हमको राजा माने। इसीलिए इन सामंतों ने धार्मिक पुरोहितों के साथ अपना एक संगठन बनाया या एक समूह बनाया। धार्मिक जो पुरोहित हैं, ध्यान रखना यह व्यवस्था केवल भारत के संदर्भ में नहीं है बल्कि विश्व के संदर्भ में भी है। जब इन दोनों लोगों ने मिलकर के अपना एक संगठन बना लिया तो सोचिए इन्होंने क्या किया। धार्मिक पुरोहितों ने इन्हें जन स्वीकारता बढ़ाने में सहायता की। किसके लिए? जन स्वीकारता, स्वीकार्यता बढ़ाने में सहायता की। कैसे सहायता की? क्योंकि इनका संबंध किसी न किसी देवी देवता से जोड़ दिया।
देवी देवता से जोड़ दिया या अपना हाथ उनके ऊपर रख दिया, ये रहे कि ये खास हैं, ये अच्छे हैं, ये ऐसे हैं, ये वैसे हैं, इनकी तारीफ कर दी तो जनता ने उनको स्वीकार कर लिया। जैसे यही भूसामंत क्या बने आगे जाकर के, जब मध्यकाल शुरू होता है तो यही भूसामंत बने जिन्हें हम कहते हैं राजपूत। और हर राजपूत सूर्य के वंश का है, चंद्रमा के वंशज का है, अग्नि के वंश का है या फिर नाग वंश का है, यानी विभिन्न प्रकार के देवी देवताओं के वंश से संबंधित है। और जब इस तरीके से हो गया तो जनता स्वीकार कर ही लेगी, ठीक है ना, ध्यान रखना। तो इसके बदले में इसने क्या किया, इनको धार्मिक सहायता इसने दी। क्या दिया, ध्यान रखिएगा, धार्मिक सहायता दी, यानी कि दोनों लोगों ने एक दूसरे को सपोर्ट किया। धार्मिक सहायता का मतलब है इसने जाकर के इनके धर्म की जो व्यवस्थाएं हैं उनको एक्सेप्ट किया, उनको माना और सारी चीजें की। और जब सोचिए, जब एक राजा या अपने प्रांत का एक शासक किसी धार्मिक गतिविधि का आयोजन करता है तो जनता भी वही करती है। इस प्रकार से इन पुरोहितों ने इनको बढ़ावा दिया और सामंतों ने इनको बढ़ावा दिया। इस तरीके से एक सामंती व्यवस्था मध्यकाल में शुरू हो गई। ध्यान रखिएगा, हिंदू संस्कृति में यही चल रहा था, मुस्लिम संस्कृति में भी यही था, वही सामंत है, वही सोच है। अब कंडीशन ये, क्योंकि ये वास्तविक शासक है नहीं, ध्यान रखना। और इनका उद्देश्य क्या है, धर्म का मध्यकाल में उद्देश्य, और धर्म का मध्यकाल में छोड़ दीजिए, किसी भी समय में धर्म एक ही चीज चाहता है कि लोग अनपढ़ हों, कम समझदार हों, केवल पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ काम करें। धार्मिक पुरोहित ये चाहते हैं कि समाज में जितनी समस्याएं आती रहेंगी उतना इनके लिए फायदा मिलता रहेगा, उतना ही इंसान धर्म के प्रति आकर्षित रहता है। समस्या नहीं है तो हो सकता है कि मंदिर की तरफ कम जाए या ज्यादा जाए, वो उसकी इच्छा के ऊपर निर्भर करता है। लेकिन जब समस्या ज्यादा रहेंगी तो समझ सकते हो हाथ जोड़ने पड़ेंगे, ठीक है ना। अब बात आती है कि भूस्वामी, अब कहोगे कि सर आप विज्ञान वाली टॉपिक पढ़ा रहे हैं या ये ये आखिर क्यों है, यही मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं कि क्यों कहा। जब ये भूस्वामी हैं तो जमीन के मालिक ये हैं, और जब जमीन के मालिक ये हैं तो किसान इनके अंडर में आते हैं। इसका मतलब समझ लीजिए कि यहां पर भूस्वामी हैं और भूस्वामी के अधीन कौन है, अधीन है ये किसान। सोचिए, तो जो किसान जो पैदा करता है वो किसके पास जाएगा, इसके पास चला गया। ध्यान रखना, भूस्वामी के पास। किसान के पास बहुत कम बचता है।
बचत है, बहुत कम बचत, उससे उसका जीवन ही संचालित नहीं होता। और जो थोड़ा बहुत बचता है इसको धर्म कर्म के नाम पर, धर्म कर्म के नाम पर वो क्या कर देता है, दान कर देता है। तो इस कंडीशन में उसका जीवन बहुत ही कष्टमय है, यानी कि अधिकांश हिस्सा ले लिया भूस्वामी ने, बचा कुछ है तो धर्म के नाम पर उसने दान कर दिया, क्योंकि उसके बिना तो जिंदगी अधूरी है। हम सब कुछ कर सकते हैं लेकिन धर्म के बिना नहीं रह सकते। यही हमारे जीन्स में, हमारे खून में हम सबको पिलाया गया है, बताया गया है और आज हम करते भी हैं। शादी विवाह कुछ भी हो बिना धर्म कर्म के कर सकें तो बताइए, चाहे कितने भी पढ़े लिखे हो जाएं, कितने भी आगे बढ़ जाए, कुछ भी हो जाए, हमारी जिंदगी धर्म के बिना संभव नहीं है, ठीक है ना। और जहां धर्म है वहां तर्क नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। जहां धर्म होता है वहां तर्क नहीं होता, और जहां तर्क नहीं होता वहां प्रगति, प्रगतिशीलता नहीं होती, और जहां प्रगतिशीलता नहीं होती वहां विज्ञान नहीं होता। ये ध्यान रखिएगा। ये रहा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि धर्म सब कुछ कर लेता है। धर्म कैसा होना चाहिए? धर्म होना चाहिए प्रगतिशील धर्म, धर्म होना चाहिए मानवीय धर्म, तब होता है। कट्टरपंथी धर्म नहीं। यहां पर हम धर्म की बात कर रहे हैं, कौन सा धर्म? कट्टरपंथी धर्म। कट्टरपंथी जो रूढ़िवादिता को बढ़ावा देता है। अगर धर्म प्रगतिशील नहीं है, धर्म समाज के हित में बात नहीं करता, धर्म मनुष्य के बारे में बात नहीं करता, तो वहां तर्क नहीं होता, वहां विज्ञान नहीं होती, वहां बुद्धि नहीं होती, वहां आस्था होती है, विश्वास होता है और बाकी सब उसके सहारे छोड़ दिया जाता है। लेकिन गीता क्या कहती है? गीता कर्म का सिद्धांत बताती है। बोले कि मैं नहीं कर सकता महाभारत का युद्ध खत्म, ये तुम्हारी अपनी समस्या है, खुद समाधान करो, मैं तो रास्ता बता सकता हूं। उसके लिए अब तुम्हें कौन कौन से हथियार चाहिए ये तुम जानो, बता मैं सकता हूं, लेकिन पाना और बनाना तुम्हें है, हर हथियार से लेकर के हर एक चीज तक। अब कहोगे इसका, इसका मतलब धर्म ने रोका। जब जब धर्म का कट्टरपंथ बढ़ेगा तब तक विज्ञान डाउन होगी, समझ लीजिए। इस्लाम में आज आप देख लीजिए, कर, कर, वो अपने परंपरागत चीजों को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, इसलिए पूरी दुनिया में इस्लाम में विज्ञान प्रौद्योगिकी का स्थिति बहुत नीचे है। और जो कुछ भी विज्ञान प्रौद्योगिकी है वो यूरोपीय देशों से आई हुई है। आज तुलना कर लीजिए, ठीक है ना। अब कहोगे कि सर फिर ऐसे कैसे? इधर भूस्वामी, भूस्वामी जो जमीन का मालिक है, सोचिए सारा पैसा उसके पास आ गया, धन संपत्ति उसके पास आ गई, और इस धन का उपयोग क्या करेगा? इस धन का वो उपयोग करता है किसके लिए? उपभोग के लिए।
कुछ एक लोगों को छोड़ दिया जाए तो जनरली उसका उपयोग किसके लिए होता है? उपभोग के लिए। उपभोग बोले तो लग्जरी जीवन, अपने विलासिता के लिए। किसके लिए? विलासिता के लिए उपयोग करता है, ना कि जन कल्याण के लिए। और जब जन कल्याण के लिए नहीं करता तो सोचिए फिर इसका उपयोग सोचना क्या विज्ञान के लिए होगा? नहीं। और विज्ञान के लिए भी होगा तो केवल उसी विज्ञान का विकास होगा थोड़ा बहुत जो उसके उपभोग के लिए आ जाए, ना कि जनता के कल्याण के लिए। यानी जो उसकी अपनी खुद की जरूरत होगी तो विज्ञान का विकास होगा, अन्यथा जन कल्याण के लिए, समाज कल्याण के लिए या देश के कल्याण के लिए विज्ञान यहां विकसित नहीं होगी। एक तरफ तो सोचिए धर्म, जो कट्टरपंथी धर्म बढ़ रहा है वो आगे विज्ञान बढ़ने का मौका नहीं दे रहा, और दूसरा जिसके पास पैसा है वो सोचिए उस पैसे का उपयोग केवल अपने शौक मौज के लिए खर्च कर रहा है, विज्ञान के विकास के लिए, बुद्धिमान व्यक्तियों के दान देने के लिए उसके पास पैसा नहीं है। यह कंसेप्ट है, इसीलिए कहा जाता है कि मध्यकाल विज्ञान विरोधी है, लेकिन पूरी तरह से नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसमें से, उस पैसे में से कुछ हिस्सा उस विज्ञान के लिए उपयोग में लाया जाता है जो उसके उपभोग के लिए या विलासिता के लिए आती है। ध्यान रखिएगा, ओके। हाँ, लेकिन कुछ चीजें ऐसी भी होती हैं जो आम आदमी अपने तरीके से धीरे-धीरे अपनी जरूरत के हिसाब से कुछ बदलाव कर लेता है, आम आदमी कर लेता है तो हो सकता है, लेकिन सामंत या धार्मिक पुरोहित विज्ञान को बढ़ावा जानबूझ करके नहीं देते। थोड़ा बहुत दिया तो दिया, अन्यथा नहीं देते। ये पूरी दुनिया की कहानी है दोस्तों। यूरोप में भी वही था, भारत में भी वही था, इसलिए मध्यकाल में कहा जाता है मध्यकाल प्रगतिशील नहीं होता। एवरीबॉडी क्लियर, समझ में आ गया? ठीक है ना? तो आज समझ में आ गया क्या कंडीशन है और क्यों कहते हैं कि मध्यकाल विज्ञान विरोधी होता है। लेकिन अब इसके आगे बात आती है, क्या वास्तव में पूरी तरह से यह बात सही है? यस, काफी हद तक तो सही है, लेकिन पूरी तरह से सही नहीं है। इसीलिए अब हम आगे चर्चा करते हैं कि क्या यह बात पूरी तरह सही है, विशेषकर भारत के संदर्भ में। ध्यान रखना, पूरी तरह से तो नहीं सही है, लेकिन भारत में सीमित स्तर पर, ध्यान रखना, विज्ञान का विकास हुआ है, विकास हुआ, लेकिन लेकिन प्राचीन काल की तुलना में।
में बहुत कम, प्राचीन काल की तुलना में बहुत कम। पूरी तरह से सही नहीं है कि विज्ञान विरोधी पूरी तरह होता है, लेकिन है, थोड़ा बहुत है। कैसे? क्योंकि विज्ञान के विकास के लिए इस काल में, इस काल में ध्यान रखना, कोई संस्थागत प्रयास नहीं किया गया, संस्थागत प्रयास नहीं हुआ, इसीलिए इस काल में जो थोड़ा बहुत हुआ व्यक्तिगत विकास है, व्यक्तिगत विकास से विज्ञान का विकास हुआ है। एवरीबॉडी ध्यान रखिएगा, और जो मैं आपको समझा रहा हूं उसी तरीके से समझने की कोशिश कीजिए। जितना भी हुआ है वो व्यक्तिगत प्रयासों से ज्यादा हुआ है बजाय संगठित प्रयास के। संगठित बोले तो किसी राजा महाराजा ने, किसी भी शासक ने इसको बाकायदा इसके लिए कोई डिपार्टमेंट नहीं बनाया कि चलो science_and_technology का अलग डिपार्टमेंट है। जैसे आज के समय है, आज के समय में अर्थ साइंस अलग है, ठीक है ना, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय अलग है, ठीक है ना, और इसी तरह से आपके अलग अलग डिपार्टमेंट, अलग अलग मिनिस्ट्रीज बनाई गई हैं। इसरो अलग काम करता है, डीआरडीओ अलग काम करता है। सोचिए कितनी सारी चीजें आपकी चल रही हैं अलग अलग तरीके से, इसलिए अचीवमेंट बढ़ रही हैं। लेकिन ये मॉडर्न पीरियड में है, और मॉडर्न पीरियड में भी कैसे है, क्यों है? क्योंकि भारत में हमारा धर्म समय समय पर कट्टरवादी होता चला गया, लेकिन जब जब वो कट्टर हुआ तब तक हम लोगों ने उसका विरोध करके उसको उदार बनाने में भूमिका निभाई। और हमारा धर्म जो सनातन हिंदू धर्म है वो काफी हद तक लिबरल रहा, इसीलिए समय समय पर कई नई चीजें भी विकसित होती चली गई। और आधुनिक काल में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के विकास होने का या प्राचीन काल में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विकास होने का कारण यही था कि धर्म जो है बहुत अधिक कट्टर नहीं है। हाँ, मध्यकाल में थोड़ा सा कट्टरपंथी था, चाहे वो इस्लाम हो और चाहे हिंदू धर्म हो, कट्टरपंथी हुआ था, इसमें कोई शक नहीं है। इसीलिए मध्यकाल में भी भक्ति आंदोलन, सूफी आंदोलन के माध्यम से उसका विरोध किया गया। ठीक, ध्यान रखना एवरीबॉडी, कट्टरपंथी ना होता तो सोचिए आधुनिक काल में सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन ना करने पड़ रहे होते। यस, समय समय पर वो होता है, क्योंकि धर्म के जो लोग हैं ना, ईश्वर कभी भी कट्टरपंथ को बढ़ावा नहीं देता। धर्म के जो तथाकथित लोग होते हैं वो इस कट्टरपंथ को बढ़ावा देने की कोशिश करते हैं, जिससे कि अपना होल्ड उस व्यवस्था पर बनाए रख सके। ध्यान रखना, इसीलिए वो किसी भी स्तर पर यह नहीं चाहते कि विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, तर्क, बुद्धि ऐसी चीजें विकसित हों। ऐसी चीजें विकसित होंगी तो उनके जो व्यवस्था बनाई है उस पर क्वेश्चन मार्क लगना शुरू हो जाएगा। आपने नाम सुना था ना, मार्टिन लूथर किंग।
यूरोप में उसने पूरे यूरोप के जो प्रोटेस्टेंट धर्म है उसको खड़ा कर दिया कैथोलिक के अगेंस्ट। किस बात पर? क्योंकि जब कि आपका, आपका क्या नाम है, मार्टिन लूथर किंग खुद एक पादरी था, चर्च में काम करने वाला एक फादर था, उसने अपने ही चर्च की उस व्यवस्था के खिलाफ विद्रोह कर दिया। जबकि उस समय सोचिए यूरोप में चर्च का विरोध करने का मतलब था मृत्युदंड, लेकिन उसने किया और बच गया, क्योंकि उसे बचाने वाले और भी लोग थे। क्या विरोध था? विरोध यह था कि चर्च ने एक व्यवस्था बना रखी थी कि जिन लोगों ने अगर कोई पाप किया है तो पाप के अनुसार वो अपने चर्च के द्वारा जारी किए गए पेपर को खरीद सकते हैं और इस तरह से पाप से मुक्त हो सकते हैं। यानी कि चर्च ने कुछ पेपर जारी किए हैं, आप इतने रुपए का ये, इतने रुपए का ये, इतने रुपए का ये खरीद लीजिए, तो पैसा दे दीजिए, इससे क्या होगा, आप पाप से मुक्त हो जाएंगे। जैसे आज के समय में देखते हैं ना, विभिन्न आश्रमों में तमाम तरह की चीजें, किसी के पैर के निशान वाला, किसी के हाथ के निशान वाला, किसी के किसी ने कुछ छू दिया है, बाबा जी ने छू दिया है तो उसी को लेके जा रहे हैं, लाखों रुपए दे दे करके, हजारों रुपए दे करके, वहां की माला ले लीजिए, वहां की फूल ले लीजिए, वहां की पत्तियां ले लीजिए, वहां के ये ले लीजिए, वहां का वो ले लीजिए, आश्रम के नाम पे लेके चले आते हैं, हजारों लाखों रुपए देते हैं। यही सेम चीज इसी, इससे भी ज्यादा खतरनाक, ये तब भी केवल आस्था के लिए है कि घर में लेके चले आए, कम से कम आपका पाप से मुक्ति की बात तो नहीं कह रहे। वहां तो पाप से मुक्ति की बात कही गई कि पेपर खरीद लीजिए और पाप से मुक्त हो जाइए। तब उन्होंने कहा, मार्टिन लूथर ने, कि केवल पैसा देने भर से और पेपर खरीदने से कोई पाप से मुक्त कैसे हो सकता है? इस तरह से तो पाप को और बढ़ावा मिलेगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि मैं हर बार नए अपराध करूंगा, पेपर खरीद करके उस पाप से मुक्त हो जाऊंगा। तब उन्होंने पहली बार क्वेश्चन खड़ा किया, और सोचिए कि यहां से क्वेश्चन खड़ा किया है, सोचिए यहीं से पूरे यूरोप में प्रबोधन का युग खड़ा हो गया। प्रबोधन बोले तो एनलाइटनमेंट, एरा ऑफ एनलाइटनमेंट कहते हैं उसको, प्रबोधन का युग, यानी बुद्धि का युग शुरू हो गया। और ये विचार फैलते चले गए। फिर लोगों को लगने लगा कि ये लोग धर्म के नाम पर हमको परेशान कर रहे हैं, गलत चीजें बता रहे हैं, और सबने धर्म का विरोध करना शुरू कर दिया। और अल्टीमेट क्या हुआ, एक नई व्यवस्था खड़ी की जिसे हम क्या कहते हैं, प्रोटेस्टेंटिज्म। ओके, तो वो जो व्यवस्था है जिसमें उदार ईसाई धर्म की व्यवस्था आई, उसी तरीके से भारत में भी हिंदू धर्म का जब जब कट्टरपंथ बढ़ा तब तब लोगों ने इसका विरोध किया और नई नई चीजें आई, और उस नई चीजों ने आकर के विज्ञान को बढ़ावा दिया है।
मध्यकाल में ऐसा बहुत ज्यादा नहीं हुआ। आधुनिक काल में सोचिए, धर्म को उदार बनाना पड़ा, सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन लाने पड़े, तब जाकर के आधुनिक काल में नई चीजें शुरू हुई हैं। अगर आज भी हम उसी तरीके के होते तो, उसी तरीके के होते तो सोचिएगा, हमारा धर्म उसी तरह का होता तो, हम ये आज जो क्लास व्लास ले रहे हैं ना, इनके बारे में सोच भी, सोचते भी नहीं। हो सकता है इसी के खिलाफ बहुत सारी चीजें आदेश जारी हो जाते हैं मंदिर से या मठ से या कहीं से भी। जैसे इस्लाम में फतवा जारी होते हैं ना, सेम उसी तरह से हमारे यहाँ भी हो जाते हैं कि ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, ऐसा नहीं हो सकता, वैसा नहीं हो सकता। हमारे यहाँ धर्म को कह दिया है आस्था का विषय है, आप मानिए या मत, आपकी इच्छा है। मानवता मुख्य केंद्र, केंद्र में है, इसलिए सारी चीजें हुई। मैं देखिए धर्म और विज्ञान पर कोई विशेष चर्चा नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूं कि मध्यकाल, मध्यकाल की सोच कैसी है, सामंती सोच, और सामंती सोच विज्ञान विरोधी होती है। सामंती सोच धर्म का, धर्म के कट्टरपंथ को बढ़ावा देती है, इसलिए कहा गया, ठीक है ना। इसलिए मैंने क्या कहा कि यहां पर इस काल में क्या विज्ञान विरोधी है? पूरी तरह से नहीं, पूरी तरह से नहीं है, लेकिन सीमित स्तर पर है। यहां पर विज्ञान का विकास हुआ है लेकिन बहुत कम हुआ है, क्योंकि प्राचीन काल की तुलना में बहुत कम है। इस काल में जो विज्ञान का विकास हुआ वो संस्थागत प्रयास से नहीं हुआ है, बल्कि व्यक्तिगत विकास के माध्यम से हुआ है विज्ञान का विकास। ओके, क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीबॉडी? अब बात आती है कि मध्यकाल में कब कब कैसे कैसे कौन कौन सी विज्ञान का विकास हुआ है, इस पर हम लोग चर्चा करते हैं और किस तरह से हुआ। मैंने बताया कि इसमें ध्यान रखिएगा, मूलतः जो विज्ञान का विकास हुआ है वो निजी प्रयास हैं, निजी प्रयास, वो भी मोस्टली देखा जाए तो आम आदमी के, आम आदमी के द्वारा है, ठीक है ना, जिसे बाद में, में शासकों ने संरक्षण दिया है, बाद में दिया है उन्होंने संरक्षण, लेकिन वो भी किस लिए, ध्यान रखना, बाद में संरक्षण भी दिया है तो ये दिया है अपने उपभोग के लिए, ना कि जन कल्याण के लिए। इसलिए जितना भी विकास हुआ है वो उपभोग के स्तर पर हुआ है दोस्तों। एवरीबॉडी क्लियर? और आज आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना आज मैं इस पर डिस्कस करने जा रहा हूं, इसको आप समझ लीजिए। जिस तरीके से हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं ना अभी विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, पेपर उठा करके देखिए, मैं आपको गारंटेड आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं, पेपर उठा के देख लीजिए आईएएस पीसीएस के लेवल के, इसी लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यस, इसी लेवल के क्वेश्चंस होते हैं, इसी लेवल की सोच आईएएस बनने के लिए चाहिए होता है, खाली गप मारने से नहीं। आप में से बहुत सारे लोग बहुत सीरियस हैं, और उसी में से बहुत सारे लोग नॉन सीरियस भी हैं, और नॉन सीरियस हैं वो अभी नहीं समझेंगे, उनको बाद में समझ में आएगा। नॉन सीरियस लोग बेटा दो तरीके के होते हैं, एक वो लोग जिन्हें जिंदगी में कोई लक्ष्य नहीं है, ठीक है ना, चाहे घर में पैसा हो या ना हो, उन्हें वैसा ही रहना है, जिंदगी उनकी ऐसी ही चलेगी क्योंकि वो ज्यादा सोचते ही नहीं है। हाँ, इधर चले आए क्योंकि ये थोड़ा प्रेस्टीजियस जॉब है, देख लेते हैं I S P C S के बारे में सोच लेते हैं, जान लेते हैं क्या है क्या नहीं है। अरे कुछ नहीं तो कम से कम आप लोगों के साथ में एक दूसरे से चैट करने का मौका ही मिल जाएगा, तो लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं। उन लोगों के लिए मेरी क्लास नहीं होती, ध्यान रखिएगा, उन लोगों के लिए मेरी क्लास नहीं होती। मेरी क्लास होती है जो अपनी जिंदगी को लेकर सीरियस है, जिन्होंने अपना बहुत कुछ अपने सपने के लिए दे रखा है, लेकिन संसाधन नहीं है, कम पैसे हैं, जो लाखों रुपए अफोर्ड नहीं कर सकते, उन लोगों के लिए मेरी क्लास और StudyIQ का प्लेटफॉर्म है, ध्यान रखना। और उसी पैटर्न पर, जिस पैटर्न पर ये सारी पूछी जाती है, उसी पैटर्न पर हम लोग पढ़ाते भी हैं StudyIQ में, ध्यान रखिएगा। और StudyIQ में इसी पैटर्न पर 2024-25 को ध्यान में रखते हुए StudyIQ ने आपके लोगों के लिए एक P2I बैच लॉन्च किया था 22 तारीख को। सोचिए, एक हफ्ता हुआ है, 22 तारीख को लॉन्च किया था, उसकी आज एडमिशन की लास्ट डेट है 31 जुलाई। इसके बाद यह बैच बंद हो जाएगा, काम खत्म, ठीक है ना। P2I prelims to interview second batch है, वो भी इवनिंग ये, और इसके बाद कोई गारंटी नहीं है, कोई पता नहीं है कि एक बैच और लॉन्च हो या ना हो, क्योंकि 2024 का जब टारगेटेड है तो आप समझ सकते हैं कि हम टारगेटेड है तो समय हमारे पास कम है, क्योंकि उतने समय में सब कुछ हमको करना है। और जिन लोगों को 2024 में सिलेक्शन लेना है वो अपना रास्ता चुन चुके हैं। ये दूसरा बैच है, इसका मतलब पिछला बैच पिछले महीने शुरू हो चुका था, उनकी तैयारी एक महीना निकल चुकी है, एक सब्जेक्ट उनका खत्म हो चुका है। ये बैच आपका लास्ट है आज, आप लोग ध्यान रखिएगा, इसको कर सकते हैं आज हिंदी में, इंग्लिश में, इंग्लिश में लास्ट डेट है। और फीस आपकी सत्तर हजार नहीं बल्कि एम के लाइव कोड इस्तेमाल करने पर उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये आपको लगेंगे। और शाम को छह बजे ये बैच स्टार्ट हो रहा है। अब इसकी खास बात क्या है? खास बात सिर्फ इतनी नहीं है, एक तो जिस पैटर्न पर हम लोग पढ़ाते हैं वो यूट्यूब पे हो या क्लास में हो, वो समझ लीजिए वही टारगेटेड वही रहता है। इसमें कोई गप्पबाजी नहीं, कोई हंसी मजाक नहीं, कोई चुटकुला नहीं, कोई कुछ नहीं। बात समझे नहीं? क्योंकि जिंदगी एक चुटकुला नहीं है, ध्यान रखना। जिंदगी बहुत सीरियस एक मुद्दा है जिस पर आपके अपनों का, खुद आपका अपना एक क्या बना रखा है, एक सपना बुन रखा है जिसको आपको सच करना है।
क्योंकि उसके आगे असली जिंदगी है, इससे पहले नहीं है। ओके, और इसकी खास बात देखेंगे तो इस बैच में दोस्तों ध्यान रखिएगा, आपको एक व्यक्तिगत तौर पर एक मेंटर दिया जाता है जो आपसे डेली कनेक्ट रहेगा। जब आप पढ़ रहे हो, कोई भी डाउट हो उससे आप पर्सनली कभी भी आप बात कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि टीचर मौजूद हो या ना हो, हम लोग तो हैं ही हैं, हम लोग आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी देंगे, सारी चीजें भी करेंगे, लेकिन बाई चांस हम नहीं, हम क्लास में बिजी हैं, हम नहीं उठाते, तब भी ये होगा। और इसकी खास बात ये होती है, ये भी UPSC, IAS, पीसीएस के इंटरव्यू फेस्ड होता है, तो किसी भी लेवल में फैकल्टी से कम नहीं होते। दूसरी बात, इसमें आपको क्लास में जो लेक्चर पढ़ाए जाते हैं उसी का हैंड रिटन नोट्स दिया जाता है, यानी कि आप चाहे क्लास में नोट्स बनाना भूल जाएं कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको क्लास का नोट्स अलग से मिलेगा, बुक्स मिलेंगी नोट्स के फॉर्म में, जो हमारे नोट्स होते हैं वही आपको बुक्स के फॉर्म में आपको प्रॉपर मिलेंगी, सारी चीजें मिलेंगी, इसलिए आपको भटकने की जरूरत नहीं है। Test series, answer writing practice weekly और डेली, जो लोग क्लास ले रहे हैं वो जानते हैं। मैं सुबह सुबह बैच सुबह वाला बैच पढ़ा रहा हूं उस समय, हिस्ट्री से स्टार्ट किया है, आप समझ सकते हैं कई सारे बच्चे हैं जो क्लास में पढ़ रहे हैं मॉर्निंग में, आप देख लीजिए, बात कर लीजिए उनसे, पूछिए, वो बताएंगे कैसे आप पढ़ा रहे हैं और किस तरीके से पढ़ा रहे हैं और किस तर, किस तरीके के क्वेश्चन बनते हैं। ठीक, ठीक है ना। लाइव क्लासेस आपकी डेली लाइव, रिकॉर्डेड क्लास नहीं है, लाइव है। कुछ एक चीजों को छोड़ दिया जाए तो आपकी सारी क्लास कैसी होंगी, लाइव क्लास होंगी। इसमें आपको एक प्रोग्राम और है, मुख्य परीक्षा आवासीय कार्यक्रम। वो क्या है वो मैं बताता हूं, क्योंकि 2024 के लिए हमने जो P2I बैच बनाया है, P2I बैच की जो खास बात है वो है आपकी 4 स्टेज रणनीति, यानी कि बिना रणनीति बनाए आप लोग युद्ध के मैदान में उतर नहीं सकते। और उसी दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए कि कब कब कौन कौन सा लक्ष्य हासिल करना है, किस तरीके से हासिल करना है, ये हमसे बेहतर आप लोगों को कोई नहीं बता सकता। ध्यान रखना, क्यों? क्योंकि मेरा मतलब यहां पर StudyIQ नहीं बल्कि एक फैकल्टी के तौर पर है, एक कोच के तौर पर है। आप अपने से कितना बनाएंगे, हो सकता है सही भी हो, हो सकता है गलत हो, लेकिन जो कोच आपकी जांच करता है वो आप समझ सकते हैं। कैसे? मैंने एक लेक्चर और भी लिया था, सचिन तेंदुलकर से बड़ा कोई प्लेयर नहीं, तो अब वर्तमान में विराट कोहली से बड़ा कोई अच्छा बैट्समैन नहीं है। हम जानते हैं भारत के संदर्भ में और भी होंगे, लेकिन ये लोग अपने कोच से भी बड़े हैं, इतना ज्यादा खेल चुके हैं कि इनसे मुकाबले से इनका कोच इनसे ज्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी किसी न किसी कोच के अंडर में प्रैक्टिस करते हैं। इनका कोच होता है, batting coach, bowling coach, fielding coach अलग अलग होते हैं, एक मैन कोच अलग होता है। क्यों होते हैं? क्योंकि एक एक चीज पर फोकस करते हैं।
आपका काम केवल खेलना है, रणनीति बनाना आपका काम नहीं है। रणनीति बनाना हमारा काम है, उस पर खिलवाना हमारा काम है, आपको तैयार कराना हमारा काम है, आपको तैयार करना, सिर्फ आपको प्रैक्टिस करनी है। इसीलिए हमने फोर स्टेज रणनीति बनाई हुई है। पहली स्टेज में जनवरी 2024 से पहले हम पूरा का पूरा फाउंडेशन आपको तैयार करवाएंगे, पूरा का पूरा प्री और मेंस की मैक्सिमम चीजें आपकी कवर कराएंगे इधर, जिससे कि आपका पूरा बेस क्लियर हो जाए। उसके बाद जनवरी से लेकर के मई तक पूरा फोकस करेंगे सक्सेस एंड प्रीलिम्स पर, और कर रहे हैं जो कर रहे हैं उनको पता है, और उसमें फोकस कर रहे हैं प्रारंभिक परीक्षा पर, प्रीलिम्स पर, टू द पॉइंट प्रीलिम्स पर पूरा फोकस, क्योंकि प्रीलिम्स निकलेगा नहीं तो आगे करोगे क्या, रिजल्ट नहीं आएगा तो क्या करोगे। ठीक, तीसरी स्टेज है आपकी मेंस की। सेम प्रारंभिक परीक्षा के तुरंत बाद जिनका रिजल्ट आ जाता है, जिनका रिजल्ट पॉजिटिव आएगा उनके लिए, और जिनका रिजल्ट पॉजिटिव नहीं आया उनके लिए अगले साल के लिए फिर मौका है इसी में, यानी दो साल की वैलिडिटी है इस कोर्स की, मात्र उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे में दो साल की वैलिडिटी। सोचिए उनको फिर मौका मिलेगा। और जिनका रिजल्ट आ जाएगा उनके लिए मुख्य परीक्षा आवासीय कार्यक्रम है, यानी कि हमारे अपने प्रमाइस पर दिल्ली में StudyIQ के सेंटर पर आपको रहने खाने की व्यवस्था तो मिलेगी मिलेगी, जिसका आपको कोई चार्ज नहीं देना है। मेंटर से लेकर के फैकल्टी मेंबर तक सब आपको मुख्य परीक्षा की पूरी तैयारी करवाएंगे, पूरा टॉपिक तैयार कवर करेंगे, पूरा आंसर राइटिंग करवाएंगे, प्रैक्टिस करवाएंगे। दिन रात यहीं रहना है, दिन रात आंखें फोड़नी है, दिन रात आपको हाथ परेशान करने, लिखते लिखते कागज भरने हैं, जिससे कि किसी तरह की कोई प्रैक्टिस की कमी ना रह जाए जो आपने छोड़ी हुई है। यह है मुख्य परीक्षा आवासीय कार्यक्रम। टारगेट यही है कि मैक्सिमम से मैक्सिमम नंबर कैसे लाए जाए, जिससे कि हम एक बार वहां जाएं तो वापस ना लौटें, फेल होने का ठप्पा ना लगे, एक बार में निकल के जाएं, बस रिजल्ट ओरिएंटेड। और उसके बाद सेम कंडीशन कंसेप्ट हमारे चौथी स्टेज में अक्टूबर के तुरंत बाद, यानी कि मुख्य परीक्षा के तुरंत बाद, बिना ये भेदभाव किए कि किसका हो रहा है किसका नहीं हो रहा, सबको इंटरव्यू की गाइडेंस, उनको इंटरव्यू के लिए तैयार करना। यह है आपकी सबसे बड़ी स्ट्रेटजी। इस पैटर्न पर आप चल लिए तो मैं गारंटी दे रहा हूं कि आप लोग कभी भी असफल नहीं होंगे। वरना करके देख लीजिए, अकेले भी करेंगे तब भी इसी स्ट्रेटजी को फॉलो करना पड़ेगा। स्ट्रेटजी यही है, रणनीति यही है, बस अंतर क्या है, हम लोग के साथ रहोगे तो उस रणनीति पर अच्छे से काम कर पाओगे, आपकी परफॉर्मेंस चेक हो पाएगी। नहीं तो आप करते रहिए, एंजॉय करते रहिए। आप लोग अभी आराम से खूब चैट चल रही है, सारी चीजें चल रही हैं, आपस में खूब गप्पेबाजी मारते हैं, जिंदगी भर मारोगे। डिपेंड ये करता है, करता है एक आईएएस दूसरे आईएएस को, आईपीएस को, आईआरएस को चैट करता है, या जिंदगी भर ऐसे ही आप चैट करते रहेंगे एक दूसरे से जिनका कोई अचीवमेंट नहीं हो रहा। सोचिएगा, डिसाइड करिए अपने आप को कि आपको चैट किससे करनी है जिंदगी में।
एक अधिकारियों के समूह से जो देश को चलाएंगे, या फिर आज के इसी तरह से घूमने फिरने वाले, एंजॉय करने वाले लोगों से। बस यही डिफरेंस है, ध्यान रखेंगे। मौका जिंदगी बार बार नहीं देती, एक ही बार देती है, और जब देती है तो उसका भरपूर फायदा उठा लीजिए। और ये फायदा उठाने वाला मौका है, दो साल की वैलिडिटी और आज अंतिम दिन है, मौका जाने मत दीजिए दोस्तों। ओके, चलिए हम आते हैं अपने टॉपिक पर वापस लौट करके। जब हम देखा कि विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का विकास हुआ है तो इसमें कोई शक नहीं है कि हुआ है, लेकिन उनकी व्यक्तिगत जरूरतों के लिए हिसाब से हुआ है, ठीक है ना, ध्यान रखना। अब इसको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक दिल्ली सल्तनत में विज्ञान प्रौद्योगिकी, दूसरा मुगल काल में विज्ञान प्रौद्योगिकी। दिल्ली सल्तनत में तुर्क आए, तुर्कों ने यहां पर अपनी विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का विकास किया, को विकसित किया, कुछ तकनीक लेकर के आए, कुछ यहां विकसित की। उसी तरीके से मुगल आए, मुगलों ने भी विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का कुछ का विकास किया, कुछ लेकर के आए। उन सब चीजों को हम यहाँ पे आप पहली बार देखने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना, एक करके समझने की कोशिश करिए। तो बताइए यहां तक किसी को कोई समझने में कोई परेशानी, किसी तरह की कोई समस्या? एवरीबॉडी। अब देखेंगे तो दिल्ली सल्तनत में और मुगल काल में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का कौन कौन सी चीजों का विकास हुआ, कैसे कैसे हुआ, आप देख सकते हैं। देखिए सबसे पहले तो आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये लग रहा है जैसे घोड़े के ऊपर एक जीन रखी होती है, बैठते हैं, जो बुकी होता है, घोड़ा चलाता है, वो बैठता है, और ये नीचे क्या है आपका पैर फंसाने की जगह। इसको क्या कहते हैं दोस्तों? इसे कहते हैं रकाब, रकाब। और ध्यान रखना, इसे तुर्की लोग भारत में लेकर के आए थे। हम भारत में लोहे की रकाब और नाल का प्रयोग नहीं करते थे। हम घोड़े चलाते थे तो बिना नाल वगैरह के चलाते थे या लकड़ी की नाल वगैरह का प्रयोग करते थे, लोहे की तो नहीं करते, और ना ही इस रकाब का प्रयोग करते थे। तो यहां पर सोचिएगा, इन लोगों का सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन क्या है? नाल और रकाब। सोचना, नाल यानी घोड़े के पैरों के नीचे जो इस तरह से लगाई जाती है, जिससे कि पैर, उसके घोड़े के पैर जो हैं घायल ना हो। सोचिए, मजबूत रहे, पत्थर पर चले या कहीं पर भी चले। हमारे यहां पहले नहीं थी ये परंपरा, ये इनके समय शुरू हुई इसी को। और आप लोग इसका उपयोग किस लिए करते हैं?
चलो शनि देव को, शनि के जो संकट हैं उनसे बचने के लिए काले घोड़े की नाल ले आइए, अपने दरवाजे पर टांग दीजिए, बुरी नजर बच जाएगी, ठीक है ना। ये नाल, और ये है आपका रकाब, सोचना ये रहा, इसमें बेल्ट बंध जाती है और इसमें पैर फंस जाता है, और पैर फंस करके आराम से सैनिक क्या करता है, उसके ऊपर खड़े होकर के तीर चला सकता है, घोड़ा दौड़ते दौड़ते भी, वरना बैठना पड़ता था कहीं इधर उधर गिर ना जाए, उसका इसी पर ध्यान लगा रहता था कि कहीं इधर उधर गिर ना जाए। तो ये एक तरीके की टेक्नोलॉजी है जो यहाँ पर तुर्की लोग यहाँ लेकर के आए थे। लेकिन ये तो एक एक है, क्या ऐसी और भी हैं? यस, इन सब चीजों को हम लोग देखते हैं। दिल्ली सल्तनत में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी है। देखिए ये आप देख रहे हैं कृषि के क्षेत्र में, ये भी दिल्ली सल्तनत में ही शुरू हुआ। दो बैलों से खींचे जाने वाले हल का वर्णन, एक हल, एक बैल का तो हमको मिलता था, ठीक है ना, खेती करने का। वेदों में 24 बैलों के बदले रखा है, शतपथ ब्राह्मण में 24 बैलों द्वारा खेती की जाती थी, लेकिन हल कैसा होता था इसकी जानकारी नहीं। यहां पर जो बताया गया दो बैलों से या चार बैलों से कंसेप्ट नहीं है, बात है सबसे बड़ी दो फाल वाला, यानी कि एक फाल वाला नहीं, दो फाल वाला। हम एक फाल वाले हल का उपयोग तो करते थे पहले, ध्यान रखिएगा, यहां पर एक फाल की हल का इस तरीके से सोचिएगा, ठीक, एक फाल का, और यहां पर क्या है, दो फाल वाले हल का प्रयोग एक साथ हम कर रहे हैं। ये यहां पर टेक्नोलॉजी हमको देखने को मिल रही है। तो सोचिए दिल्ली सल्तनत में किस किस चीज में, ध्यान रखिएगा, कृषि के क्षेत्र में, ठीक, सिंचाई के क्षेत्र में, ध्यान रखना, सिंचाई के क्षेत्र में हमको बहुत सारी चीजें मिली हैं, ठीक, बीज बोने के लिए, बीज बुआई के लिए तकनीकों का विकास हुआ है, ठीक, वस्त्र निर्माण के लिए, वस्त्र निर्माण के लिए क्या है, यह है आपका करघा अड्डा, जिसे कहते हैं कपड़ा बुनने के लिए, ये सब आपके इसी पीरियड का ही है करघा। एवरीबॉडी इट इज ओके, ठीक है ना। उसके अलावा आप देखेंगे वस्त्र निर्माण के लिए बता दिया, वस्त्र निर्माण के लिए करघा है, वो ऊपर से इसमें देखेंगे तो आपका चरखा भी है, करघा भी है, ये भी है, ठीक है ना। और क्या क्या है, भवन निर्माण तकनीक का इसमें विकास हुआ, भवन निर्माण तकनीक का विकास हुआ इसी पीरियड में। ऐसा नहीं है कि ऐसा कुछ भी ना हुआ हो, हमारे यहाँ केवल किले को, किले का विकास होता था, ठीक है ना। यहीं पर आप देखेंगे तो आपका एक चीज और भी हुआ, बारूद का, इसी पीरियड में दिल्ली सल्तनत के समय में ही लगभग बारूद बनना भी शुरू हो चुका था। वो दक्षिण भारत में है, वो अलग बात है, बाबर बाद में लेके आया, लेकिन उससे पहले हमारे यहाँ दक्षिण भारत में शुरू हो गया था, ठीक है ना। आपका और क्या हुआ, आसवन विधि का, आसवन जानते ना, शराब बनाने के लिए यहीं से आपके हुआ। हमारे यहाँ पुरानी परंपरा पर शराब बनाई जाती थी, लेकिन यहाँ पर ऑस्मोसिस जो टेक्नोलॉजी होती है, जिसे हम ऑस्मोसिस टेक्नोलॉजी कहते हैं, उस टेक्नोलॉजी का प्रयोग यहाँ पर शुरू होना शुरू हुआ, ठीक है ना। और क्या हुआ, इसी पीरियड में कागज के निर्माण की तकनीक भी भारत में आ गई, ये सब लोग लेकर के आए। ये है आपके दिल्ली सल्तनत में इतने सारे क्षेत्रों में टेक्नोलॉजी का विकास हुआ है। इनमें से देखिए, देखेंगे तो इनमें से अधिकांश टेक्नोलॉजी, अधिकांश आम जनता से संबंधित है, राजा महाराजा से संबंधित ना के बराबर टेक्नोलॉजी है, जो उसके दरबार से संबंधित हो, दरबार के विकास से संबंधित हो या किसी भी अन्य चीज से संबंधित, वो संस्थागत बहुत कम है, व्यक्तिगत स्तर पर ज्यादा है, ध्यान रखना। उसी तरीके से मुगल काल में देखेंगे तो मुगल काल में विज्ञान प्रौद्योगिकी देख रहे हैं, ये देखिए बंदूक उसकी तोपों का से लेकर के घड़ी तक का इस पीरियड में विकास हो रहा है। ये पत्थर फेंकने की जो गुलेल वगैरह है, सारी चीजें हालांकि प्राचीन काल में भी थी, इस काल में और अच्छे से डेवलप हुई। इस काल में ध्यान रखिएगा, इस काल में ज्योतिष के क्षेत्र में विकास होता है, खासकर नए संवत का निर्माण, नया कैलेंडर, नया कैलेंडर, इलाही गज बनवाया था, इलाही कैलेंडर, यस वही। इस काल में सैन्य तकनीक में विशेष प्रयोग, सैन्य तकनीक में, इसकी डिटेल में आपको आगे बताऊंगा मैं, परेशान मत रहिए, ध्यान रखिएगा। सैन्य तकनीक में नई नई टेक्नोलॉजी इस पीरियड में डेवलप हुई, नई नई टेक्नोलॉजी, जैसे आपका मैंने बताया था इस पीरियड में आपकी सोचिएगा तोपें, ठीक है ना, बंदूकें जो दिल्ली सल्तनत में नहीं थी, एक से एक बढ़िया तोपें, एक से एक बढ़िया बंदूकें इस पीरियड में डेवलप होती हैं, ठीक है ना। व्हील लॉक और फ्लिंट लॉक वाली सारी की सारी चीजें इस पीरियड में डेवलप होती हैं। बारूद का विकास इस पीरियड में होता है, ठीक है ना। और क्या है, इस पीरियड में जहाज निर्माण तकनीक का विकास होता है।
जहाज निर्माण, इसी में इत्र निर्माण का कंसेप्ट शुरू होता है। इत्र निर्माण विधि, शराब तो होती थी, इत्र का और ज्यादा होने लगा। नाम सुना है? गुलाब के इत्र का विकास किसने किया? नूरजहां की मां असमत बेगम ने गुलाब के इत्र का के बनाने की विधि उन्होंने खोजी थी। ओके, इसी पीरियड में धातु शोधन तकनीक, धातु शोधन किस लिए? धातुओं की क्वालिटी को और अच्छा बनाने के लिए, जिससे कि वो मजबूत हो सके और उसका हम उपयोग हम बड़े स्तर पर कर सकें, चाहे युद्ध में और चाहे कहीं और। धातु शोधन तकनीक, ठीक है ना। भवन निर्माण में एक नई तकनीक का विकास होता है। भवन निर्माण में कौन सी? नक्शा बनाने और मॉडल बनाने का। मैंने आपको जब स्थापत्य कला पढ़ा रहा था, आपने ध्यान दिया हो तो उसमें मैंने बताया था कि मुगल काल में पहली बार मॉडल प्रणाली का विकास हुआ स्थापत्य कला के लिए, मॉडल प्रणाली। ओके, इसी पीरियड में देखेंगे तो और भी कई सारी चीजों का विकास हुआ। देखिएगा तो ज्योतिष के क्षेत्र में नए संबत हैं। आपने राजा जयसिंह का नाम सुना है? राजा जयसिंह ने पांच वेधशालाएं बनवाई थी। वेधशालाएं, सोचिए, उन्होंने और भी कई सारे, जिसे मोहम्मद शाही एक नक्षत्र ग्रंथ बनाया था, लिखा था, बिल्कुल इसी पैटर्न पर आदर्श जयपुर शहर बसाया था। वो विज्ञान ही तो है एवरीबॉडी, ठीक है ना। इसी पीरियड में वस्त्र निर्माण में एक नई चीज आती है। वस्त्र निर्माण में एक नई तकनीक आती है जिसे हम कहते हैं जरदोजी। जरदोजी, जरदोजी तकनीक। और जरदोजी तकनीक क्या है? कपड़े पर ही सुनहरे, आपके जो पीले सफेद रंग के कपड़े होते हैं उन पर सुनहरे सोने के चांदी के तारों की कढ़ाई होती है, सोने चांदी के तारों से कढ़ाई। और वो आज भी आप देखते हैं कि अच्छे अच्छे जो बनाए जाते हैं, सोने चांदी के तो नहीं होते, लेकिन उस तरह के पीले और गोल्डन और सिल्वर कलर के जो वायर होते हैं उनसे कितनी बेहतरीन कढ़ाई होती है। जो आप शेरवानी और आप लोग पहनते हैं, शेरवानी है, आपका लहंगा है, कितनी बेहतरीन कढ़ाई कढ़ाइयों के साथ आता है। ये सब तकनीक उस समय विकसित हुई थी। और हम अगली क्लास में ध्यान रखना दिल्ली सल्तनत की और इन सारी तकनीकों की, मुगल काल की इन तकनीकों की एक एक करके पूरे डिटेल में चर्चा करेंगे। आज मेरा टॉपिक था आप लोगों का कि क्या हम दिल्ली, क्या हम मध्यकाल को विज्ञान विरोधी कह सकते हैं, या क्या मध्यकाल पूरी तरह विज्ञान विरोधी है, है तो कितना है, नहीं है तो कितना है। आज इस टॉपिक पर हमने चर्चा की और हमने ये बता दिया कि जो मध्यकाल है विज्ञान विरोधी होता है, कितना होता है ये भी मैंने बता दिया, और साथ के साथ ये भी डिस्कस किया कि कितना नहीं है, और उसके बावजूद भी भारत में विज्ञान प्रौद्योगिकी का कितना कितना विकास हुआ है, इसकी हमने पूरी चर्चा कर। ओके दोस्तों, समझ में आ गया? यही है आपका असली मुद्दा, असली चीज जिसे मुझे आप लोगों के साथ में डिस्कस करना था, ठीक है ना। बाकी आपको मैंने बता दिया है, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं, अपनी पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है उससे मुझे पूछ सकते हैं। ये मेरा कोड है एम के लाइव कोड, जिसके थ्रू आप आज कोई भी कोर्स परचेज कर सकते हैं। आज 31 डे है, 31 अब जुलाई है, लास्ट डे है इवनिंग का PM batch, 6 PM batch evening का 6 बजे वाला P2I का। इसके बाद एडमिशन आज के बाद क्लोज है। और जो StudyIQ खास बात यह है कि फिर उसके बाद एडमिशन नहीं होते इस बैच में, ये क्लोज हो जाता है, चाहे उसमें कितने बच्चे हों। बैच हमारे यहाँ पहले जनरली फुल हो जाते हैं, इसलिए हम उसी हिसाब से टाइम डिसाइड करके चलते हैं। ये टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और ये मेल आईडी मेरी, इसको आप लोग प्रॉपर तरीके से नोट कर लीजिए, देख लीजिए और मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये टेलीग्राम का लिंक है जिसके थ्रू आप मुझसे जुड़ सकते हैं। ओके दोस्तों, तो ध्यान रखिएगा, आज 31st of July P2I evening 6 PM batch आज बंद हो रहा है, इसलिए जितना जल्दी हो सके अपनी सीट फिक्स कर लीजिए तीनों मीडियम में, हिंदी, इंग्लिश और इंग्लिश, ठीक है ना। इसी पैटर्न पर पढ़ते हैं, इससे ज़्यादा और अच्छे तरीके से पढ़ने की कोशिश करते हैं, टू द पॉइंट. हमारे यहाँ कोई भी इधर उधर की बातें नहीं होती, सीधे सीधे पढ़ाई होती है, उस पर विशेष ध्यान रखिएगा। आपके भविष्य से बढ़ बढ़कर कोई चीज़ नहीं है दोस्तों, ठीक है। चलिए, all the best, thank you very much.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.